आज सलारजंग म्यूजियम आडिटोरियम में हर साल की तरह मिलादुल नभी की तैयारी के लिए हैदराबाद पुलीस के तरफ से एक छोटी सी मीटिंग बुलाई गई जिसमें हमारे सभी बुजर्ग सभी उलेमा ओल्ड सिटी के इस जोन के वेस जोन के सभी जगह से और हमारे हैदराबाद सिटी पुलीस के सभी अफसरान आकर यहां गुफ्तुगू किये ये 12 ये है 12 साल है जब हैदराबाद में मिलादुल नभी के जलसे की तैयारी हो रही है और मिलादुल नभी के लिए जो जूलूस प्रोसेशन्स निकलते हैं उसके बारे में डिपार्टमेंट के तरफ से जो भी तैयारियां की गई है ट्राफिक अर्रेंजमेंट, लॉइन ओर्डर मेंटेनिंस, बल्दिया के तरफ से जो लाइट या बाकी सब चीज़ की जरूरत होती है वो हर चीज हम लोग पहले से बहतर करेंगे इस तरफिये के जलसे में हमारे उपर जिम्मेवारी के साथ साथ एक बहुत बड़ी एक खुशी का अहसास भी होता है कि हम लोग सब मिलकर नभी की शान में जो ये फंक्शन है उसमें शरीक होकर अपने आपको बहुत खुश नसीब समझते हैं ऐसे मौके पे मैं खास करके नवजवानों से एक अपील करना चाहता हूँ कि हर साल कुछ एक घटना ऐसी होती है जिसमें लोगों को चोट लगती है मोटर साइकिल एक्सिडेंट के कारण मैं बहुत सभी लोगों से अपील करता हूँ कि नवी की शान में अगर आप बाइक देख चलाते हैं तो उनकी शान में कमी होगी हमारे हिसाब से अगर आपको चोट लगती है अगर आपके कारण किसी और को चोट लगती है तो ये सेलिब्रेशन का सही तरीका नहीं है मैं सभी से गुजारिश करता हूँ खास करके जो बाइक पर रहते हैं कि आप बिल्कुल संजम से चलाएं बाइक हेल्मेट पहन कर चलाएं बाइक ट्रिपल लोडिंग नहीं करें बाइक पर ये आपके अपने हित में है ये पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से पाबंदी है यह सोचकर नहीं उसको समझे आपकी सेफटी और सेक्यूरिटी आपसे जादा उसकी एहमियत देश को है आपकी देश को बहुत कुछ देंगे शहर को बहुत कुछ देंगे ऐसे मौके पे जो भी रूल्स रेगुलेशन्स हैं काइदे कानून हैं उन सब को जरूर आप फॉलो करें आज की मीटिंग के लिए मैं सभी बुज़ुर्गों को बहुत बहुत उनका शुक्रिया आदा करता कि उन्होंने यहां आकर हमारे पूरे डिपार्टमेंट की होसला वजाई की और उनके आने से हमारे सभी आफिसर बहुत खुश होते हैं उनके विचारों को सुनकर उनकी तक्रीर को सुनकर एक नया जोश एक नई समझ आती है जिससे हम लोग सब मिलकर सोसाइटी को प्रस बराते हैं थैंक यू